बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर अपने चेहरे को गोरा करना चाहती हैं तो तिब्बत क्रीम लेकर इसमें वाइटनिंग कैप्सूल दो अदद और डर्माकोस का वाइटनिंग सीरम एक अदद अच्छी तरह मिक्स करें। रोज़ाना रात सोने से पहले अपने चेहरे पर लगाएं। एक हफ्ते के अंदर अंदर रंगत बहुत ज़्यादा गोरी हो जाएगी। शदीद सर्दी में अगर दूध में हल्दी डालकर पी जाए तो इससे सर्दी ख़त्म हो जाती है। सर्दियों में चाय बनाते हुए दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया करें। जो लोग बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पीते हैं, इनके चेहरे पर जल्दी झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। हल्दी का इस्तेमाल चेहरे को जवान रखता है। कोशिश करें कि मीठी चीज़ें कम से कम इस्तेमाल करें, क्योंकि मीठी चीज़ें सेहत और ख़ूबसूरती के लिए इंतहाई नुकसानदेह हैं। माल्टा खाना इंतहाई मुफीद है। माल्टे खाने से इंसान बहुत सारी जिस्मानी बीमारियों से बचा रहता है। रंग गोरा करने के लिए कलौंजी को दूध में पीसकर इसका लेप बनाकर चेहरे पर लगाएं। क्या आप जानती हैं कि जिस पानी में आप अंडों को उबालती हैं वो कितना फ़ायदेमंद है? फ़ायदे जानने के बाद आप भी इसे कभी फेंकेंगी नहीं। अंडे हमारी सेहत के लिए इंतहाई ज़रूरी ग़िज़ा हैं, जो जिस्म को प्रोटीन भी फ़राहम करते हैं और ताकत भी देते हैं। हमें दिन भर काम करने के लिए एनर्जी भी देते हैं और ज़हनी सलाहियतों को बढ़ाने के लिए भी अंडा एक भरपूर और मुकम्मल ग़िज़ा है। अंडे में वो तमाम ज़रूरी नामियाती मुरक्कबात पाए जाते हैं जो हमारी सेहत के लिए गर्मी हो या सर्दी, हर मौसम में फ़ायदेमंद साबित होते हैं। उबला हुआ अंडा अक्सर नाश्ते में खाना ज़्यादा पसंद किया जाता है। सिर्फ अंडा ही फ़ायदेमंद नहीं, बल्कि जिस पानी में आप अंडे को उबालती हैं वो पानी भी अपनी अहमियत के लिहाज से बहुत फ़ायदेमंद है। अंडा उबालने के बाद पानी आप फेंक देती हैं तो ऐसा हरगिज़ ना करें। आज हम आपको इस पानी के कुछ फ़वाइद और इस्तेमालात बताते हैं। अंडे का पानी फ़ायदेमंद क्यों? अंडे उबालते वक्त अंडे से कुछ मिनरल्स का अखराज होता है जो कि पानी में शामिल हो जाता है और यही मिनरल्स आपको दर्ज ज़ैल फ़वाइद देते हैं। उबले हुए अंडे का पानी ज़ाया करने से बेहतर है कि घर के पौधों में डाल दें, इससे इनकी नशोनुमा अच्छी हो जाएगी। बालों में मेहंदी का रंग अच्छा रचे, इसके लिए मेहंदी को उबले अंडे के पानी में मिक्स करके इस्तेमाल करें। आपके बालों में मेहंदी का तेज़ रंग आ जाएगा। हसीन जिल्द तो सबको पसंद होती है और फेशियल भी करती हैं तो एक दफ़ा बेसन में उबले हुए अंडे का पानी शामिल करके चेहरे पर लगाएं और फिर कमाल देखें। गर्म दूध में जायफल मिलाकर पीने से आपका हाज़मा दुरुस्त रहता है। इसके अलावा गर्म दूध में जायफल मिलाकर पीने से पुरसुकून नींद आती है। ये मुंह से आने वाली गंदी सांसों को भी रोकता है। इससे आपके जिस्म में होने वाले दर्द में भी अफाका होता है।
जायफल वाला दूध पीने से आपका ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है। स्टील के गिलास में पानी पीने से दिमाग तेज़ होता है। जो औरतें घर में खड़े होकर कपड़े पहनती हैं, इस घर में रिज़्क की कमी हो जाती है। बोतल को मुंह लगाकर पानी पीने से जल्दी बुढ़ापा आ जाता है। जो मर्द हफ्ते में दो दफ़ा मुबाशरत करते हैं, इनको हार्ट अटैक का ख़तरा कम हो जाता है। नीम गर्म जैतून के तेल से नाखूनों की मालिश करने से नाखून मजबूत हो जाते हैं। अगर पलकें लंबी करनी हो तो जैतून के तेल से पलकों की मालिश करें, इससे पलकें लंबी हो जाएंगी। रोज़ाना एक गिलास चकोतरे का जूस पीने से आपका वज़न तेज़ी से कम हो सकता है। अगर पेट लटक जाए तो नहाते वक्त तिल के तेल के दो कतरे नाफ में डालें, इससे तीन दिन में पेट अंदर हो जाएगा। सुबह निहार मुँह गर्म पानी पीने से मोटापा कम होता है और कब्ज़ भी ख़त्म हो जाती है। जो फूलों को ज़्यादा सूंघता है उसकी उम्र लंबी होती है। अगर मैदे को तंदुरुस्त रखना है तो खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा लिया करें। कमज़ोर बदन ताकत के लिए और ख़ूबसूरती के लिए बादाम और चलगोज़े मिक्स करके खाया करें। कीनू खाने से चेहरे पर दाने नहीं निकलते। अगर घुटनों में शदीद दर्द है तो ज़ैतून का तेल हल्का सा गर्म करके इसकी मालिश करें, फौरी आराम आ जाएगा। लिकोरिया और हैज़ की बीमारी की वजह से बांझपन का ख़तरा हो सकता है। अगर चेहरे पर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं तो इसके लिए केले का छिलका चेहरे पर रगड़ें, इससे दाग साफ़ हो जाएंगे। पिस्ता दिल की धड़कन को कंट्रोल करता है। खट्टी चीज़ें इंसान को जल्द बूढ़ा कर देती हैं। शैम्पू के ज़्यादा इस्तेमाल से बांझपन और डिप्रेशन जैसी बीमारियां जन्म लेती हैं। हामला ख़वातीन अजवाइन का इस्तेमाल ना करें, इससे होने वाले बच्चे पर असर पड़ता है। खुशबू दिमागी कुव्वत बढ़ाती है और बीनाई की कमी को दूर करती है। क्या आप जानते हैं रोज़ाना छः मिनट पढ़ने से साठ फ़ीसद स्ट्रेस दूर होता है। हैज़ के दिनों में जो औरतें कपड़े इस्त्री करती हैं, इनमें हैज़ का दर्द होने का मसला ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि काफ़ी औरतें पाँव के बल बैठकर कपड़े इस्त्री करती हैं, इस वजह से दर्द का मसला ज़्यादा हो सकता है। सर्दियों में सर्दी से बचने के लिए मछली का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। जुम्मा को नाखून काटने से घर में कभी भी रिज़्क की तंगी नहीं होती। अगर नींद में खराटे आते हों तो ज़ैतून का तेल नाक के नथनों में लगाएं, इससे खराटे नहीं आएंगे। थके हारे बंदे में कुव्वत लाने वाले काम। घुटनों पर ज़ैतून का तेल लगाओ तो घुटनों में दर्द नहीं होगा। खड़े होकर पानी पीने से कैंसर होने का इम्कान ज़्यादा होता है।
नारियल का तेल नाफ में डालने से बदन में ताकत आती है। अंजीर ज़्यादा खाने से जुएँ पैदा होती हैं। एलोवेरा बालों के लिए बेहतरीन टॉनिक है। बाल गिरना, झड़ना, खुश्की सिगरी का ख़ात्मा, बालों को लंबा घना और चमकदार बनाना हो तो एलोवेरा का इस्तेमाल करें। इससे बालों के तमाम मसाइल हल होंगे। एलोवेरा में मौजूद अमीनो एसिड्स, विटामिन्स और मिनरल्स हमारा मुदाफ़ती निज़ाम मजबूत बनाते हैं। रोज़ाना खालिस एलोवेरा के जूस का इस्तेमाल बेहद मुफीद है। एलोवेरा के इस्तेमाल से वज़न में भी कमी आती है। हफ्ते में तीन दफ़ा चावल का आटा, बेसन का आटा, एक चुटकी हल्दी अर्के गुलाब में मिक्स करके पेस्ट बनाएं और इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं। जब खुश्क हो जाए तो ठंडे पानी से चेहरा धो लें। छाइयों के लिए बेहतरीन टोटका है ये। एक दफ़ा के इस्तेमाल से ही आप इसका रिज़ल्ट देखकर हैरान रह जाएंगे। सोते वक्त अगर चारपाई के नीचे नीम के पत्ते रख दें तो आप कभी बूढ़े नहीं होंगे। जो लोग मुंह ढककर सोते हैं इन्हें नज़ला ज़ुकाम का मसला नहीं होता। सुबह और शाम के वक्त कोई भी चीज़ ख़रीदो, नकद पैसे अदा करो, क्योंकि सुबह और शाम उधार करने से घर में रिज़्क की तंगी होती है। जिस घर की औरतें सब्ज़ रंग के कपड़े ज़्यादा पहनती हैं इस घर में दुख नहीं आते, क्योंकि सब्ज़ रंग सुकून और अच्छाई की अलामत है। अगर सर में शदीद दर्द है तो सरसों के तेल से पाँव के तलवों की अच्छी तरह मालिश करें, इससे सर दर्द में आराम आएगा। I hope so friends, आज की वीडियो आप लोगों के लिए नॉलेजेबल रही होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करते जाएं और इस तरह की मुफीद मालूमात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।